Welcome back dear subscribers. तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूं vn video editor में कुछ इस तरह का मिरर इफेक्ट वीडियो एडिटिंग कैसे कर सकते हो। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। अगर आपको भी Mirror World Video editing करना है और ये वाला वीडियो एडिटिंग के बारे में आज तक किसी ने नहीं बताया है तो ये बिल्कुल यूनिक वीडियो एडिटिंग ट्रिक है। आप ऐसा वीडियो बना के इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर सकते हो, आपकी वीडियो भी वायरल जा सकती है। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, वीडियो को हम बनाने वाले हैं vn app में। तो सबसे पहले आप अपने vn app को ओपन कर लेना, कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अगर आपके पास vn app नहीं है तो आप इसे Google Play Store से इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप है और इसमें कोई वाटरमार्क ये सब भी नहीं आता है। Then आपको यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करके आपको अपना वीडियो को सेलेक्ट कर लेना होगा। लाइक like मैं इस वाली वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना। अब बोलोगे भाई इस टाइप की वीडियो जो कहाँ से लाए, मेरे पास तो ड्रोन वगैरह नहीं है, तो बिना ड्रोन के इस टाइप के वीडियो मैं कैसे शूट करूँ। तो शूट करने का आपको ज़रूरत नहीं है, आप पिक्सेल्स वेबसाइट से इस टाइप की वीडियोस को गेन कर सकते हो। ठीक है, मैं वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा कि पिक्सल वेबसाइट से आप कैसे इस टाइप की वीडियोज़ को गेन कर सकते हो, मतलब ला सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको वीडियो को ऐड कर लेना है। उसके बाद आपको ओरिजिनल के ऊपर क्लिक करके इसे नाइन इस टू सिक्सटीन में कन्वर्ट करना है। तो नाइन इस टू सिक्सटीन वाला रेशियो को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करके इसका साइज आपको छोटा कर देना है और इसे आपको नीचे में अच्छे से एडजस्ट कर देना है, कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर देना। फिर आपको यहाँ पे लेयर से यही सेम वीडियो को ऐड करना होगा। तो लेयर से कैसे सेम वीडियो को ऐड किया जाता है मैं आपको दिखाता हूँ। आपको यहाँ पे ये थर्ड वाला ऑप्शन मीन्स PIP वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना है और सेम वीडियो को यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो आपका ये जो वीडियो होगा वो लेयर में यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब सबसे पहले आपको इसको रोटेट करना है कुछ इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से आप रोटेट कर देना। फिर इसका साइज को आप यहाँ से इंक्रीज करना और इसे ऊपर में रख देना कुछ इस तरीके से। ठीक है, इतना कर देने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है और एक मिरर का ऑप्शन दिखेगा, इसे आपको इनेबल कर देना है। मिरर जैसे ही आप इनेबल करोगे दोनों एक एक जैसा दिखने लगेगा, सिर्फ नीचे एंड ऊपर रहेगा। अब इन दोनों का साइज को आप यहाँ से इंक्रीज करना स्टार्ट करो एंड इतना आप इंक्रीज कर दो कि ये दोनों एक साथ मिल जाए, जैसे कि कुछ इस तरीके से नीचे वाला और ऊपर वाले को भी इंक्रीज करते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे ये जो लाइनिंग दिख रहा है इसे हटा के फेड करना होगा। ठीक है, तो आप लेयर वाली वीडियो के ऊपर क्लिक करना और यहाँ पर स्क्रॉल करोगे तो आपको एक मास्क का ऑप्शन दिखेगा, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। इसके ऊपर क्लिक करके लीनियर को सेलेक्ट करना है। तो कुछ ऐसा आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। अब इस सर्कल की मदद से आप इसे पकड़ के नीचे ले आना और इस एरो की मदद से आप यहाँ पे इसे फेड कर सकते हो। तो एरो को थोड़ा सा नीचे कर देना, then इसे आपको नीचे कर देना है सर्कल की मदद से और डन करना है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो फेड है वो हमारा ऑलमोस्ट बन चुका है। थोड़ा सा और हमें इसे फेड करना होगा।
तो आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग यहाँ पे फेड को एडजस्ट कर लेना एंड आपका यहाँ पे देख सकते हो मिरर वर्ल्ड वाली वीडियो बन के रेडी हो चुका है, आप ये जैसे कि देख पा रहे हो। अब इसमें आप म्यूजिक वगैरह ऐड कर सकते हो। म्यूजिक को ऐड करने के लिए इस वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर म्यूजिक के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद अलाउ कर देना है, देन माई म्यूजिक में आपको जाना होगा, देन म्यूजिक लाइब्रेरी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपके डिवाइस का सारा म्यूजिक आ जाएगा। बट आपको ट्रेंडिंग म्यूजिक को ही सेलेक्ट करना है, जो अभी इंस्टाग्राम पे ट्रेंड पे होगा वही वाला म्यूजिक को आपको सेलेक्ट करना है। कोई सा भी रैंडम म्यूजिक अगर आप यूज़ करोगे तो आपकी वीडियो वायरल नहीं जाएगी। सो इसलिए जो ट्रेंड में होगा उसी म्यूजिक को आपको सेलेक्ट करना एंड उसके बाद यहाँ पे डन कर देना, तो आपका म्यूजिक ऐड हो जाएगा, ठीक है। और आप देख सकते हो आपका वीडियो बनके यहाँ पे रेडी हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से करके वीडियो को बनाया जाता है। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए जस्ट एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है, फिर यहाँ ऑटो एंड मैनुअल का ऑप्शन मिलता है। मैनुअल में आप आके 1080 सेलेक्ट कर लेना, फ्रेम रेट 60, एवरेज बिट रेट 50 के आसपास। उसके बाद एक्सपोर्ट कर देना तो अच्छे क्वालिटी में आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगा। सो आई होप आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है कैसे वीडियो को बनाना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इस टाइप की वीडियो आप पिक्सल से कैसे गेन कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र, जो कि हर एक मोबाइल में होता है, आपके मोबाइल में भी ज़रूर से होगा, इसे आपको ओपन करना है। फिर यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आके आपको सर्च कर देना है पिक्सेल्स। देन स्टार्टिंग में ही ये वेबसाइट आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप इसमें एंटर हो जाना। फिर यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आके जस्ट आपको सर्च कर देना है ड्रोन व्यू ऑफ सिटी या फिर ड्रोन व्यू ऑफ बिल्डिंग्स, इस टाइप का चीज़ है, ठीक है। तो जस्ट यहाँ पे हम लिखते हैं ड्रोन व्यू ऑफ सिटी, तो ये लिख के सर्च कर देना है आपको। सर्च करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे यहाँ पे इमेजेस एंड वीडियोज आ जाएंगे। तो वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे वीडियोस को देख सकते हो और जो वीडियो आपको पसंद आएगा उसे आप सेव कर सकते हो। लाइक आप देख पा रहे हो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको व्यू इस टाइप के मिल जाते हैं। जो अच्छा लगता है उसके ऊपर आप क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फ्री डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा, इसके बगल में एरो दिखेगा, इस एरो के ऊपर क्लिक करके यहाँ से क्वालिटी सेलेक्ट कर लेना, फिर डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देना है, आपके डिवाइस में ये सेव हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ से जस्ट फुटेज को भी ला सकते हो और अपने वीडियो को बना सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।